IITs versus NITs, which one is better? Age old debate, बहुत पुरानी डिबेट है, कई सालों से चलती आ रही है और कई सालों तक मुझे लग रहा है चलती भी रहेगी। बहुत सारे पहलू हैं, बहुत सारे इसमें पॉइंट्स हैं, कई लोगों को आंसर पहले से पता है, कई लोग आंसर जानना नहीं चाहते, कई लोग अपने दिमाग में जो इमेज है उसी को ही रीइंफोर्स करना चाहते हैं, लेकिन स्टिल एक फैक्चुअल डिस्कशन तो होना चाहिए। तो हम लोग कई सारे पॉइंट्स जो कॉमन सर्कुलेशन में हैं उनके जो फैक्ट्स हैं वो हम लोग जो है कंसीडर करेंगे और अल्टीमेटली कंक्लूजन निकालने की कोशिश करेंगे कि क्या हमें करना चाहिए। तो देखिए ऐसा है कि अगर हम एडमिशन क्राइटेरिया देखें, मतलब अगर हम देखें कि किस तरीके से आई टीज़ और एन आई टीज़ में स्टूडेंट जाते हैं, तो हमको सबको पता है कि हमको जेईई मेंस देना है। If you qualify then आप N I Ts, triple I Ts, C F T Is, centrally funded technical institutions में आप डायरेक्टली जेईई मेंस के थ्रू जा सकते हैं। अगर आप क्वालिफाई करने के बाद एडवांस के लिए भी क्वालिफाई करते हैं, जेईई मेंस क्वालिफाई करने के बाद, तो आप एडवांस के जो भी क्राइटेरिया उसमें आते हैं तो उसमें आप एडवांस का एग्ज़ाम जब आप देंगे तो उसमें थ्रू आप आई टीज़ और I S M Dhanbad में जा सकते हैं। ये जेईई मेंस, जेईई एडवांस तो खैर रिसेंट ही है। पहले क्या होता था कि जेईई की जगह ए आई ट्रिपल ई होता था और आई I T का अपना खुद का एग्ज़ाम होता था, उसको जेईई एडवांस नहीं बोलते थे। मैंने जिस साल निकाला था तो टू थाउजेंड थ्री में, उस समय ए आई ट्रिपल ई हुआ करता था और आई I T का एग्ज़ाम अलग से हुआ करता था। तो अब, अब जो है जिस टाइप का एग्ज़ाम का स्ट्रक्चर बनाया गया है उसमें जो क्रीम ऑफ the lot है वो ऑब्वियसली जेईई मेंस में जो सबसे अच्छे परसेंटाइल लाएंगे, उसके बाद एडवांस भी निकालेंगे, वही आई आई टीज़ में जा पाएंगे। तो क्रीम ऑफ the lot तो एक तरीके से आई आई टीज़ में ही जा रही है। देखिए ये अलग बात है कि जेईई मेंस और जेईई एडवांस के परसेंटाइल में ज़्यादा कोई कोरिलेशन नहीं। कई बार जो बहुत बच्चे जेईई मेंस में बहुत अच्छा करते हैं, जेईई एडवांस में उतना अच्छा नहीं कर पाते हैं, और एडवांस में कई लोगों की अनएक्सपेक्टेडली बहुत अच्छी रैंक आ जाती है, जेईई मेंस में उतना अच्छा नहीं किया होता है। तो ये जस्ट डायरेक्ट कोरिलेशन नहीं है, बट स्टिल अगर हम रिलेटिव टर्म्स से बात करें तो cream of the lot IITs में जा रही है। नेक्स्ट हम लोग अगर नंबर और लोकेशन देखें तो 23 आई टीज़ हैं, आपको पता है कुछ ओल्ड आई टीज़ हैं, कुछ न्यू आई टीज़ हैं, 31 एन आई टीज़ हैं। तो देखिए आई टीज़ जब बनाए गए थे, सेटअप किए गए थे, तो उनको national level central government, central government उनकी स्पॉन्सर थी। एन आई टीज़ जब बनाए गए थे, जो नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी है, ये पहले स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आते थे। जैसे मैं एन आई टी इलाहाबाद बताऊं तो ये Motilal Nehru regional engineering college M N R कहलाता था पहले। तो ये regional engineering college state government की एक तरीके से एसेट हुआ करते थे। तो स्टेट गवर्नमेंट और सेंट्रल गवर्नमेंट में लेवल का डिफरेंस है। सेंट्रल गवर्नमेंट के पास फंड ज़्यादा था, सेंट्रल गवर्नमेंट के पास रिसोर्सेज ज़्यादा थे। तो आई टीज़ जो पुराने स्टैब्लिश हुए थे, खड़गपुर, मुंबई, दिल्ली, चेन्नई, मद्रास बोल सकते हैं। तो ये सारे जो आई थे, बीएचयू, I T BHU भी काफ़ी पुराना है, रुड़की बाद में बनाया गया, गुवाहाटी जो है नया बना, फिर उसके बाद और नए आईआईटी बने जो हमारे मंडी हो गया, फिर भुवनेश्वर है। तो ये सारे जो आईआईटीज़ हैं इनका सेंट्रल गवर्नमेंट स्पॉन्सर था। एनआईटीज़ पहले रीजनल इंजीनियरिंग कॉलेज आरईसी कहलाते थे, इलाहाबाद में, भोपाल में, सूरतकल, त्रिची, वारंगल, ये जो थे ये पहले स्टेट गवर्नमेंट के अंडर आते थे, बाद में इनको सेंट्रल गवर्नमेंट ने टेक ओवर कर लिया और फिर अब इनको रिसोर्सेज सेंट्रल गवर्नमेंट अपने बजट से देने लगी। बट डिफरेंस है, डिफरेंस ये है कि आईआईटीज़ की एक लिगेसी है कि उनके पास फंड ज़्यादा रहा है तो उसका यूज करके उन्होंने अपने आप को नेशनल इंटरनेशनल लेवल पे स्टेब्लिश किया है, जबकि एनआईटीज़ की जो पुरानी लेगेसी है वो स्टेट गवर्नमेंट के होने की वजह से थोड़ा सा रीजनल टच उनमें रहा है। तो आईआईटीज़ का एक नेशनल टच रहा है और एनआईटीज़ का अब तो खैर एनआईटीज़ में पूरे ऑल ओवर इंडिया के स्टूडेंट आने लगे हैं, बट पहले थोड़ा सा रीजनल टच था। एनआईटी सूरत है तो मोस्टली उनके एलुमनाइज कर्नाटका के, वारंगल है तो आंध्र प्रदेश, एनआईटी इलाहाबाद है तो यूपी के, तो ये एक थोड़ा सा डिफरेंस है, जबकि आईआईटीज़ का एक पैन इंडिया पर्सपेक्टिव रहा है। नेक्स्ट चीज सीट्स, तो आईआईटीज़ में अभी अगर हम सारी कैटेगरी जोड़ दें, जनरल और ओबीसी, एससी, एसटी रिजर्वेशन सारी, तो कुछ टेन थाउजेंड इलेवन थाउजेंड के आसपास आता है डेटा। एनआईटीज़ में कुछ एटीन थाउजेंड टू ट्वेंटी थाउजेंड हर साल चेंज होता रहता है। ट्रिपल आईटीज़ में कुछ फोर थाउजेंड और बाकी और हैं इंस्टीट्यूशन, तो उनमें भी फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड सीट्स होंगी। बट आईआईटीज़ और एनआईटीज़ में एनआईटीज़ में सीट्स ज़्यादा हैं, मतलब वन इस टू टू का रेशियो है अप्रॉक्सीमेटली। तो अगर आप आईआईटीज़ और एनआईटीज़ में जाएंगे तो मतलब हर एक आईआईटीएन पे दो एनआईटीएन, एक तरीके से ये रेशियो तो बरकरार रहेगा। तो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो होंगे वो एनआईटीज़ के, अगर हम सारे क्यूमुलेटिवली सारे एनआईटीज़ के जोड़ लें तो ज़्यादा ही रहेगा। फीस को कंपेयर करते हैं भाई, <clears throat> ठीक है, क्राइटेरिया एडमिशन का क्राइटेरिया हमने देखा कि आईआईटीज़ का टफर है तो उनको cream of the lot academically better students मिलते हैं, लेकिन नंबर ऑफ स्टूडेंट्स एनआईटीज़ के ज़्यादा हैं। फीस अगर देखी जाए तो देखिए फीस बहुत तेज़ी से बढ़ी है पिछले कुछ सालों में, और आईआईटीज़ की जो फीस है वो दो लाख, टू लाख पर एनम तक पहुंच गई है। एनआईटीज़ की फीस भी बढ़ी है बट उतनी अभी नहीं बढ़ी है, मतलब एनआईटीज़ की फीस अभी आप समझ लीजिए सेवेंटी थाउजेंड एटी थाउजेंड, क्योंकि वेरिएबिलिटी है, हर आईआईटी की फीस एक जैसी नहीं है, हर एनआईटी की फीस एक जैसी नहीं है। बट अगर आप रेशियो देखो तो आईआईटीज़ की फीस ज़्यादा है। तो अगर आप ऐसी किसी इसमें नहीं हो कि आपको जो है आपकी फ़ीस जो है वेव हो, वेव ऑफ हो जाए, तो एनआईटीज़ एक तरीके से इनपुट आपका कम लगेगा अगर हम फीस की बात करें। बट ऐसी कोई दिक्कत नहीं है, आईआईटीज़ की फीस ज़्यादा है बट स्टूडेंट लोन भी इजीली मिल जाता है आईआईटी में, तो ये एक बहुत बड़ा क्राइटेरिया नहीं है। आगे बढ़ते हैं, हम कंपैरिजन करेंगे तो ऑब्वियसली रैंकिंग तो देखेंगे देखेंगे। तो अगर हम ऑल ओवर इंडिया की रैंक की बात करें, टॉप इंजीनियरिंग कॉलेजेस टॉप टेन की बात करें, तो टॉप टेन तो भाई आईआईटीज़ ही डोमिनेट करते हैं। इकलौता जो आईआईटीज़ के सिवा इंस्टीट्यूट जो बाहर से आ पाता है टॉप टेन में रेगुलरली, हो सकता है कि ईयर आफ्टर ईयर रैंकिंग बदलती रहे, तो वो बिट्स पिलानी है। इसके सिवा एनआईटीज़ की अगर बात किया जाए तो एनआईटी सूरतकल और एनआईटी तिरुचिरापल्ली, इन दो एनआईटीज़ में तो दम है। ये दो एनआईटी अपनी जगह टॉप टेन टॉप फिफ्टीन में जरूर बना लेते हैं, एनआईटी सूरतकल, एनआईटी तिरुचिरापल्ली। तो ये दो एनआईटीज़ हो सकता है कहीं आईटी से भी ज़्यादा अच्छी रैंक कर जाएं। तो ये एक डिफरेंस है एनआईटीज़ और आईटीज़ में कि आईटीज़ अगर टॉप ट्वेंटी हम और वाइड कर लें, टॉप थर्टी और कर लें, तो आईटीज़ एनआईटीज़ से बेटर है इन टर्म्स ऑफ जो भी रैंकिंग का क्राइटेरिया रहता हो, infrastructure, placement, overall academic environment. तो इसमें कई लोगों का ये कहना होता है कि जो टॉप के एनआईटीज़ हैं वो नई एनआईटीज़ से तो बेटर हैं। तो देखिए ऐसा है कि एक ज़माना था जब आईआईटी गुवाहाटी को नई आईआईटी में काउंट करते हैं, मैं अपने ज़माने की बात कर रहा हूँ। अब उस समय बहुत सारे कॉलेज थे जो आईआईटी गुवाहाटी से लोग बोलते थे कि अच्छे हैं, लेकिन टाइम जैसे आगे बढ़ता गया तो आईआईटी गुवाहाटी को आईआईटी के ब्रांड नेम का एडवांटेज मिला और वो भी पुरानी आईआईटीज़ में अब गिना जाने लगा। अब अब कोई नहीं बोलता आईआईटी गुवाहाटी नई आईआईटी, अब बोलते पुरानी आईआईटी, जबकि मेरे ज़माने में आईआईटी गुवाहाटी नई आईआईटी थी। तो होता क्या है, नई जो आईआईटीज़ हैं उनको भी कहीं ना कहीं आईआईटी के ब्रांड नेम का फ़ायदा मिलेगा और कहीं ना कहीं वो एनआईटीज़ जो है वो स्लाइड करती जाएंगी नीचे। सेम चीज़ वहाँ पे भी होगी, जो नए एम्स खुले हैं उनको एम्स का एडवांटेज मिलेगा और जो बाकी उसके सिवा कॉलेजेस होंगे, मेडिकल मौलाना आज़ाद है या केजीएमसी, वो कहीं ना कहीं रैंकिंग में नीचे आते जाएंगे, क्योंकि धीरे धीरे वो ब्रांड नेम पुराना नया का क्राइटेरिया कुछ सालों तक ही रहता है। उसके बाद जब आप लॉन्ग टर्म की बात करोगे तो टैग वैल्यू जो होती है वो काउंट होती है। चलिए हम और बात करते हैं, एशिया रैंकिंग की बात करते हैं। तो आप देखिए एशिया रैंकिंग में एनआईटीज़ ऐसा काउंट नहीं होती हैं। आईआईटीज़ अपनी, जब भी हम एशिया रैंकिंग या अगर आप क्यूएस वर्ल्ड रैंकिंग की बात करें वर्ल्ड लेवल पे, तो आईआईटीज़ ही डोमिनेट करती हैं। आईआईएससी बेंगलोर भी आता है, तो डीयू जेएनयू इनकी भी बात होती है, बट जो ब्रांडिंग होती है, जो वर्ल्ड रैंकिंग, उसमें एनआईटीज़ कहीं फीचर नहीं कर पाती हैं। तो ये एक क्राइटेरिया हो सकता है कंपेयर करना। अब आते हैं सबसे मेन चीज़, भाई ये सब कुछ तो इधर उधर की बातें हैं, पैसा मैटर करता है, पे पैकेज और सैलरी मैटर करता है। पे पैकेज अगर देखने के कई क्राइटेरिया होते हैं, आप मीडियम सैलरी देखो, आप एवरेज देखो, आप मैक्सिमम सैलरी देखो। तो अगर आप एवरेज देखो तो आईआईटीज़ का एनआईटीज़ से ज़्यादा है और एनआईटीज़ टॉप की जो है और जो नई आईआईटीज़ हैं वो एट पार हैं, बराबर हैं। ये नहीं बोल सकते कि एनआईटीज़ और आईआईटीज़, अगर सैलरी की बात की जाए टॉप एनआईटीज़ और नई आईआईटीज़, तो टॉप एनआईटीज़ नई आईआईटीज़ से बेटर करिए ऑन एवरेज है, और जो बाकी एनआईटीज़ हैं उनका तो नई आईआईटीज़ से भी कमी है। बाकी कई जो एनआईटीज़ हैं जो मतलब उतनी अच्छी नहीं है या उनकी उतनी अच्छी लोकेशन का उनको डिसएडवांटेज है, तो ऐसे नॉर्थ ईस्ट की हैं इस टाइप के, वो तो टॉप प्राइवेट कॉलेजेस से भी कम पे आते हैं। अब कई लोग ये बोलेंगे नहीं भाई एनआईटी इलाहाबाद से भी फेसबुक में डेढ़ करोड़ का पैकेज, दो करोड़ के पैकेज, तो टॉप सैलरी की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, मैं बात कर रहा हूँ एवरेज की। टॉप सैलरी तो देखिए एनआईटीज़ में और आईआईटीज़ में कहीं पे भी अच्छी आ सकती है, इंडिविजुअल पे डिपेंड करता है। नेक्स्ट आते हैं इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर और फैसिलिटीज़ पे। देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर और फैसिलिटीज़ एनआईटीज़ का रिसेंटली बिल्ड होना स्टार्ट हुआ। मैंने बताया ना पहले वो स्टेट गवर्नमेंट्स के अंडर आती थी, वो स्टेट गवर्नमेंट सबको मालूम है सेंट्रल गवर्नमेंट के रेस्पेक्टिवली उनके पास बजट की क्राइसिस रहती होगी, बजट की उनके पास स्कार्सिटी रहती होगी, क्रंच रहता होगा। तो आईआईटीज़ ने ओवर the years, क्योंकि उनके पास कई सालों की लेगेसी है, मैं आपको बताऊं जैसे IIT Kharagpur 1951, 50 60s में स्टैब्लिश हुए हैं और उनको बाहर की कंट्रीज़ का उनको सपोर्ट मिला था। जैसे मैं आईआईटी कानपुर का बताऊँ, रसिया का मिला था, अमेरिका का सपोर्ट मिला था, खड़गपुर को रसिया का मिला था, कई बाहर की कंट्रीज़ का सपोर्ट मिला है, मुंबई को भी शायद ऐसे फ्रांस या यूएसए का सपोर्ट मिला था। तो इनको इतना ज़्यादा फंड मिला है कि उन्होंने बहुत बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर क्रिएट किया है। बीएचयू की बात करें तो आईआईटी बीएचयू तो 1919 बहुत पुराने, बैंको इंजीनियरिंग कॉलेज तो 1919 का बना हुआ है। तो इन्होंने ओवर द ईयर्स बहुत बढ़िया इंफ्रास्ट्रक्चर रखा है, इनके ऑडिटोरियम, इनके क्लासरूम्स, इनके जो और जो फैसिलिटीज़ होती हैं वो बहुत बढ़िया है आईआईटीज़ की। एनआईटीज़ की भी बढ़िया है, वो अब आ रहे हैं, इंफ्रास्ट्रक्चर इंप्रूवमेंट अब उनका हो रहा है। तो इंफ्रास्ट्रक्चर, ये, ये जो दोनों मैंने पिक दिखाई है एनआईटी सूरतकल की है। एनआईटी सूरतकल बिल्कुल बीच के पास, मतलब ऐसा नहीं कि एनआईटीज़ का इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत बेकार है, एनआईटीज़ में कुछ कुछ एनआईटीज़ का, एनआईटी सूरतकल का देखिए बड़ी वर्ल्ड क्लास इंफ्रास्ट्रक्चर इनका भी है। बट आईआईटीज़ ने ओवर द ईयर अगर हम और चीज़ों को देखें इंफ्रास्ट्रक्चर के सिवा, जैसे एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ देखें, तो एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ एक ऐसा डोमेन है जहाँ पे आईआईटीज़ जो है वो कहीं ना कहीं आगे जो है स्कोर कर जाते हैं। मेरी बात हुई है मेरे पढ़ाए हुए स्टूडेंट्स, एक एनआईटी सूरतकल में कंप्यूटर साइंस, एक ऐसे मैं कोई आईआईटी ले लेता हूँ, आईआईटी बीएचयू में एक बंदा है मैकेनिकल, तो मैं देख रहा था कि एक्स्ट्रा करिकुलर की बात आती है तो वहाँ पे आईआईटीज़ जो है हर हालत में आगे ही दिखाई देते हैं। और अगर आप एक्स्ट्रा करिकुलर फैसिलिटीज़ देखो, इनके जो फेस्टिवल होते हैं, एनुअल फेस्टिवल देखो, आईआईटी कानपुर का अंतराग्नि, आईआईटी मुंबई का मूड इंडिगो एमआई, आईआईटी बीएचयू का काशी यात्रा, तो वो कहीं ना कहीं उनका जो लेवल है, उनका जो जिस तरीके से वो करते हैं इवेंट को ऑर्गेनाइज, उनको जो उसका एनआईटीज़ के अंदर उतनी डायनेमिज्म नहीं है। तो कैंपस लाइफ जो आपका बोलते हैं, कैंपस लाइफ की प्रॉब्लम है। मैं एनआईटी सूरतकल की बात बता रहा हूँ, जो टॉप एनआईटी है वो भी थोड़ा सा डल, बच्चे ही वहाँ के बताते हैं, मैं अपनी वहाँ पे ओपिनियन नहीं दे रहा हूँ, बच्चे जो अभी पढ़ रहे हैं वो बता रहे हैं कि डल है, एकेडमिकली बहुत बढ़िया है और इसमें इंडिविजुअल पे भी है कि वो कितना पढ़ता है, बट वो थोड़े से डल है। आईआईटीज़ में थोड़ी सी लाइफ अगर आप देखें तो ज़्यादा है एनआईटीज़ के मामले में, और वो इन एक्टिविटीज़ जो कैंपस फेस्ट होते हैं उससे साफ जाहिर होता है। एलुमनाई नेटवर्क की बात करें तो एनआईटीज़ के भी एलुमनाई नेटवर्क होंगे, बट आईआईटीज़ का एलुमनाई नेटवर्क तो बहुत पावरफुल है। पैन आईआईटीज़ का जो एलुमनाई नेटवर्क है सुपर पावरफुल, और वो हेल्प करता है ब्रांडिंग बनाने में। तो अगर ब्रांड नेम की बात किया जाए तो आईआईटी का brand name world over recognise करते हैं। अगर आप बाहर किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ना जाना चाहते हो तो भी आईआईटी का नाम वो तुरंत बाहर की यूनिवर्सिटीज़ के प्रोफेसर रिकॉग्नाइज कर लेंगे। एनआईटीज़ भी होंगी, बिल्कुल कर लेंगे और करते ही हैं, बट ब्रांड की बात की जाए तो आईआईटी का ब्रांड एनआईटी के ब्रांड से है ज़्यादा बेटर है। अच्छा, सीईओज की बात की जाए कि भाई कारपोरेट लेडर में क्या है, फाइनल तो हमारा डेस्टिनेशन वही है। देखिए कारपोरेट लेडर की बात की जाए तो आईआईटीज़ एनआईटीज़ में कई लोगों के दिमाग में होगा कि आईआईटी आईआईएम के एलुमनाइज का ज़्यादा डोमिनेंस है, तो सच्चाई मैं क्लियर कर दूं, एक डेटा ये कहता है कि three fourth of the CEOs जो है ना तो IIT के ना आईआईएम के, वो तो अदर्स हैं, मतलब कोई फर्क नहीं पड़ता। आप चाहे IIT IIM हो चाहे ना हो, आप अगर डिजर्व करते हो तो आप वहाँ पे पहुँचोगे। और अगर एंटरप्रेन्योरशिप करना है तो उससे कोई फर्क ही नहीं पड़ता भाई। ओयो है, ओयो तो एक बंदा बीकॉम ग्रेजुएट है उसने ओयो स्टेब्लिश कर ली। IIT IIM के टैग से क्या होता है भाई, कई लोग IIT IIM से करके जॉब ही कर रहे हैं, और कोई बंदा एंटरप्रेन्योर बनना है तो वो IIT NIT कोई फर्क नहीं पड़ता। तो अगर आप फाइनल डेस्टिनेशन की बात कर रहे हैं तो मेरे हिसाब से IIT NIT इस चीज़ में तो कोई फर्क नहीं पड़ता। जो चीज़ों से फर्क पड़ता था वहाँ पे मैंने बता दिया, ये जो फर्क नहीं पड़ता वहाँ पे मैंने बता रहा हूँ बिल्कुल फर्क नहीं पड़ता। Ultimately you yourself are the creator of your own destiny. आप IIT करो, NIT करो, या फिर आप कॉलेज ड्रॉप कर जाओ, अभी से आप किसी नई चीज़ में लग जाओ, कुछ नया, आप आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, रोबोटिक्स में जो नई नई चीज़ें आ रही हैं, इंटरनेट ऑफ थिंग्स है ना, आप इनमें कुछ काम करना स्टार्ट कर दो तो आप कुछ भी कर सकते हो। तो ये IIT NIT की डिबेट सुपरफिशियल ही है एक तरीके से, बिल्कुल सुपरफिशियल है। आपको इसमें कोई पढ़ने नहीं चाहिए, आपका जो बेस्ट हो सकता है आप वो करो। अगर IIT मिलता है तो अच्छा, अगर IIT मिस कर जाते हो तो NIT, अगर NIT भी मिस कर जाते हो तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आप अपना जो बेस्ट कर सकते हो वो करने पे फोकस करो। आप इस डिबेट में बहुत ज़्यादा पढ़ने की जरूरत नहीं है, आप अपने आप को फोकस करो कि आप क्या कर सकते हो, आपकी कैपेबिलिटीज़ क्या हैं, और ये आपको लॉन्ग टर्म के लिए हेल्प करेगा। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसको लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको इस तरह की हेल्पफुल टिप मिलती रहे time to time. Thank you.